Welcome to my kitchen. इसमें हम डालेंगे तीन table spoon vegetable cooking oil. इसमें हम डालेंगे एक प्याज और प्याज को लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है, हल्का सुनहरा करना है, सुर्ख सुनहरा प्याज को। तो थोड़ी थोड़ी देर बाद चम्मच चलाते रहें और इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें, मध्यम आंच पे फ्राई करें। ये मैंने दो कप चने को आठ घंटे के लिए पानी में भिगो के रखा था। तो ये देखें थोड़ा नरम हो गया, अच्छे से टूट रहा है आराम से। इसमें डालेंगे हस्ब ज़ायका नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। तो ये मसाले और दो टमाटर साइड में रेडी रखें ताकि जैसे ही प्याज को हम गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेंगे, फ़ौरन से मसाले डालेंगे, फिर टमाटर डालेंगे ताकि मसाले जले नहीं। तो प्याज को हल्का सा सुर्ख सुनहरा कर लें। ये देखें प्याज लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। ये मसाले डाल दें प्लेट वाले। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो लाल मिर्च अभी डाल दें, मैं लाल मिर्च लास्ट में डालूँगी। अब हम मसालों को 30 सेकंड के लिए सिर्फ भूनें, फ़ौरन से दो टमाटर डाल दें ताकि मसाले जले नहीं। और अब हम टमाटरों को अच्छे से पकाएंगे। तो ऐसे अच्छे से भून लें टमाटरों को जब तक मैशी पल्पी नहीं हो जाता। पाँच मिनट लगेंगे मीडियम फ्लेम पे टमाटर को पकने में। ये देखें अभी से गलने स्टार्ट हो गए हैं। तो यहाँ पे ये देखें टमाटर अच्छे से गल गए, बिल्कुल मैशी पल्पी हो गए। ये देखें मैंने इसे पकाया है पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे, लगातार चम्मच चलाते हुए, तभी मैश करते हुए। इसमें अब हम ये चने डाल देंगे, सारे चने इसमें डाल दें, भिगोए हुए चने। और अब हम इसे भूनेंगे दो मिनट तक। तो ये मैंने चने इसमें डाल दिए। अब हम इसे भून लेते हैं दो मिनट तक। इसकी बुनाई करें मसाले के साथ ताकि इससे और अच्छा टेस्ट आता है बुनाई से, शोलों की बुनाई से। तो ऐसे मैंने भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो कप चना के लिए दो कप पानी, जितना चना उतना पानी। तो ये देखिए मैंने इसे बुनाई कर ली है। अब हम इसमें दो कप पानी डालेंगे, मैंने मेजर करके डाला है दो कप। और अब हम इसे मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसे अब हम ढक देंगे और ढक के मीडियम फ्लेम पे दो सीटी लगाएंगे। ढक दें, मीडियम फ्लेम पे दो सीटी लगाएं। अगर आपके चने नहीं गलते हैं दो सीटी में तो एक सीटी और लगा लें पानी डालकर। अगर गल जाते हैं तो फिर सही है। मेरे दो सीटी मीडियम फ्लेम पे गल गए थे, दस से पंद्रह मिनट तक मीडियम फ्लेम पे।
तो ये देखें यहाँ पे प्रेशर रिलीज़ हो गया। सावधानी से इसको खोलें। तो इसे हम सावधानी से खोल लेते हैं। और ये देखें ग्रेवी कितनी मस्त बनी है, हर चीज़ गल गई है और चना भी गल गया है। मैं आपको टेस्ट करके दिखाती हूँ, ये गर्म है तो मैं इसे चम्मच में निकाल के बाउल में रख के आपको दिखा देती हूँ। ये देखें चना बिल्कुल परफेक्टली कुक है। मैं ऊपर से लाल मिर्च डाल रही हूँ और दो कड़ी पत्ते डाल रही हूँ गार्निश के लिए। और लास्ट में भी मैंने आपको चना गला हुआ दिखाया है। परफेक्टली कुक है ना, और मैशी भी है और खड़ा खड़ा भी है। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Thank you for watching.